नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि पेरिनोरम टेबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है पेरिनोरम टेबलेट को कैसे लेना चाहिए और पेरिनोरम टेबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे कि पेरिनोरम टेबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में पेरिनोरम टेबलेट को ले उपयोग सीने में जलन होने पर, बधजमी होने पर, हिचकी आने पर और खाना खाने के बाद पेट में भारीपन लगना आधी समस्याओं को ठीक करने के लिए भी पेरिनोरम टैबलेट का उपयोग किया जाता है। और स्तनपान करा रही महिलाओं को भी डॉक्टर दूद के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए पेरिनोरम टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है। पेरिनोरम एक ब्रैंड नेम है। पेरिनोरम टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजीशन मेटो क्लोप्रामाइट 10MG होता है। दोस्तों खृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम दिसकस करेंगे की पेरिनोरम टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। पेरिनोरम टैबलेट को खाली पेत या खाना खाने से 30 मिनट पहले लेना रेकमेंडेड होता है। आमतोर पर 9 से लेकर 18 वर्ष के बच्चों को Dr. Perinorum 5 Mg Tablet को दिन में 3 बार और 18 वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्तियों को Dr. Perinorum 10 Mg Tablet को दिन में 3 बार लेने की सलाह देते हैं. और दूद के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए संपान करा रही महिलाओं को Dr. Perinorum 10 Mg Tablet को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सलाह देते हैं. ज्यादातर संपान करा रही महिलाओं को Dr. साथ दिन से लेकर 14 दिन के लिए Perinorum Tablet को लेने की सलाह देते हैं. लेकिन Perinorum Tablet की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती हैं. इसलिए आपको Perinorum Tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना Perinorum Tablet को नहीं लेना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे की Perinorum Tablet की वजह से क्या Side Effects हो सकते हैं. वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Perinorum Tablet की वजह से कोई Side Effects नहीं होते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की Perinorum Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में Perinorum Tablet को लेना रेकमेंदेर नहीं होता है. अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए. क्योंकि किड्नी और लिवर की समस्याओं से पीडित व्यक्तियों में Perinorum Tablet की खुराग घटानी पड़ सकती है. अगर किसी व्यक्ति को Perinorum Tablet या इसके किसी भी इंग्रीडेंट जैसे मेटो क्लोक्रामाइड आदी से इलर्जी है, तो ऐसे व्यक्तियों को Perinorum Tablet का सेवन नहीं करना चाहिए. और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को भी पताना चाहिए. अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं पेरिनोरम Tablet को ले सकती है या नहीं. प्रेगनेंट महिलाओं के लिए पेरिनोरम Tablet का सेवन करना सुरक्षित है. और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्तर पेरिनोरम Tablet को लेने की सलाह तभी देते हैं, जब पेरिनोरम Tablet का देना बहुत ही जरूरी हो. इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को पेरिनोरम Tablet को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए. और डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को पेरिनोरम Tablet को नहीं लेना चाहिए. वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका पेरिनूरम टेबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं